देखो यार, ये एक प्रश्न है जिसका आंसर मैंने लिखा हुआ है और यह आंसर पूरे पूरे दो पन्नों में हो जाता है, लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहो, साथ ही साथ आपको याद भी हो जाएगा यह प्रश्न जैसे जैसे मैं बताऊंगा। और इस प्रश्न को जो है उसको मैं पूरे मतलब एक्सपेरिमेंटल माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा, जिससे आप लोगों को इस प्रश्न को समझने में आसानी हो जाए, इसका उत्तर लिखने में आपको आसानी हो जाए। और ये निश्चित है कि इस बार के बोर्ड एग्जाम में यह प्रश्न आप लोग के मतलब आएगा ही आएगा। आ, देखो ये आप लोग का जो प्रश्न है ये 2020 के बोर्ड परीक्षा में भी आया था, ठीक है, विज्ञान के आप लोग के पेपर में। यहाँ देखो, यहाँ मैं आता हूँ इस साइड, यहाँ पे ये प्रश्न है। और देखो पहले पुराने पैटर्न के अनुसार ये सात मार्क में आया करता था प्रश्न, लेकिन अभी आप लोग जानते हो इस बार से आप लोग का नया पैटर्न इंट्रोड्यूस किया गया है, यानी नए पैटर्न पे पेपर होगा। तो उसमें आप लोग के सात मार्क के एक भी प्रश्न नहीं आएंगे, सात मार्क के जो सारे प्रश्न थे उनको छः छः मार्क में कर दिया गया है। तो ये छः मार्क में प्रश्न आएगा। प्रश्न क्या है आप लोग देख सकते हो खुद ही कि Vidyut chumbkiya preran से आपका क्या तात्पर्य है, यानी Vidyut chumbkiya preran क्या है, प्रयोग द्वारा इसे कैसे प्रदर्शित करेंगे, प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को निर्धारित करने वाला नियम लिखिए। दे, देख रहे हो इसमें तीन ठे क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो चलो हम लोग सबको बारी बारी से एकदम अच्छे से इसका आंसर लिखते हैं, कैसे लिखेंगे, और बाद में मैं इसको आप लोग का एक्सपेरिमेंट के माध्यम से भी जहाँ जरूरत पड़ेगी मैं आपको बिल्कुल अच्छे से समझाऊंगा। तो सबसे पहले चलो यहाँ हम लोग Vidyut chumbkiya preran समझ लेते हैं कि विद्युत Vidyut chumbkiya preran क्या होता है। लेकिन उससे पहले पहले कहूँगा यार, अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा लेना, जिससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। तो देखो Vidyut chumbkiya preran, सबसे पहले तो यहाँ हेडिंग डालोगे, क्योंकि यहाँ सबसे पहले क्वेश्चन में कह रहा है कि Vidyut chumbkiya preran से आपका क्या तात्पर्य है। तो Vidyut chumbkiya preran ऐसे उत्तर लिखकर ऐसे हेडिंग टाइप का डालोगे और लिखोगे कि जब किसी बंद परिपथ से, ठीक है, क्या जब किसी बंद परिपथ से गुजरने आ, गुजरने वाली बल रेखाओं और कैसी चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या, जिसको आप चुंबकीय फ्लक्स भी बोल सकते हो, में परिवर्तन होता है तो परिपथ में विद्युत धारा के साथ साथ एक विद्युत वाहक बल भी उत्पन्न हो जाता है। उत्पन्न धारा को प्रेरित धारा तथा उत्पन्न विद्युत वाहक बल को प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं। और इस पूरी प्रक्रिया को ही Vidyut chumbkiya preran कहा जाता है। तो आप लोग लिख दोगे आगे कि इस पूरी प्रक्रिया को चुंबकीय प्रेरण या Vidyut chumbkiya preran कहा जाता है, सिंपल। तो जो पहला आप लोग का उसमें क्वेश्चन था कि Vidyut chumbkiya preran से आप क्या समझते हैं या उससे क्या तात्पर्य है, तो इसका केवल आप इतना लिखोगे और इसका आप लोग को दो मार्क मिलेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें तीन क्वेश्चन है तो तीनों को इस बार दो दो मार्क में बनाएगा, तो दो मार्क इसका, दो मार्क इसका और दो मार्क ये नीचे वाले का, ये इसका मतलब प्रेरित धारा की दिशा को ज्ञात करने वाला नियम क्या है उसको लिखने का, ठीक। तो इतना आप लोग लिखोगे तो दो मार्क मिल जाएगा। उसके बाद चूंकि हमें ये क्या बोल रहा है कि प्रयोग द्वारा इसे कैसे प्रदर्शित करेंगे, विद्युत चुंबकीय प्रेरण को हम प्रयोग द्वारा कैसे प्रदर्शित करेंगे। तो देखो यार, विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधित फैराडे ने अपना नियम प्रस्तुत किया था, आप लोग जानते हो, ठीक है। तो उसके नियम को यानी फैराडे के नियम को हम यहाँ पे पूरा का पूरा डिटेल में लिखेंगे। तो चलो हम लोग फैराडे का नियम पढ़ते हैं, आ, बाकी इसको हम लोग प्रयोग के भी माध्यम से समझते हैं। लेकिन एक बार मैं और इसको दोहराना चाहूँगा कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या है। देखो इसमें से कभी-कभी आप लोग के एग्जाम में पूछ देता है सीधे सीधे कि प्रेरित धारा से आप क्या समझते हैं। तो आप सबसे अच्छा है ना कि ये जो बड़े लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन है ना, उनको पढ़ने से मतलब आप लोग के जो शॉर्ट क्वेश्चन है ना, यानी जो दो दो मार्क के तीन तीन मार्क के, वो भी कंफर्म हो जाते हैं। तो देखो विद्युत चुंबकीय प्रेरण की को मतलब आप लोग लिखोगे तो इसमें लिखोगे कि जब किसी बंद परिपथ से गुजरने वाली बल रेखाओं, और कैसी बल रेखाओं, चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या, कोष्ठ में आप लिख दोगे कि चुंबकीय फ्लक्स, यानी चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या या उन्हीं उसी को हम लोग चुंबकीय फ्लक्स बोल सकते हैं, ठीक है। संख्या में परिवर्तन होता है तो परिपथ में विद्युत धारा के साथ साथ एक विद्युत वाहक बल भी उत्पन्न हो जाता है। उत्पन्न धारा को प्रेरित धारा तथा उत्पन्न विद्युत वाहक बल को प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को चुंबकीय प्रेरण कहा जाता है। जो ये पूरी प्रक्रिया होती है इसको क्या कहते हैं, चुंबकीय प्रेरण कहते हैं, सिंपल। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण से क्या तात्पर्य, आप क्या समझते हैं, उसका आंसर हो गया। अब चलो इसका हम लोग मतलब प्रायोगिक प्रदर्शन करते हैं, यानी प्रयोग द्वारा इसको समझते हैं। तो उसके बाद आप एक लाइन छोड़कर हेडिंग डाल दोगे कि वैद्युत चुंबकीय या विद्युत चुंबकीय प्रेरण का प्रायोगिक प्रदर्शन, और इसमें आप लोग लिखोगे, चूंकि इसको इसका प्रयोग किसने किया था, फैराडे ने किया था, तो इसको थोड़ा लिख दोगे कि इस प्रयोग के अनुसार फैराडे ने तारों की एक, ठीक है, तारों की एक कुंडली बनाकर उसके परिपथ में एक धारा मापी लगाया तथा एक छड़ चुंबक को इसके समीप लाकर निम्न प्रयोग किया। कौन-कौन प्रयोग किया और उसके अनुसार कई सारा उसने, आप देख सकते हो यहाँ फर्स्ट, इधर आप लोग देख सकते हो, इधर मैं आऊँगा तो इधर आप लोग देख सकते हो, इधर एक मिनट, यहाँ देखो आप लोग, यहाँ ये मतलब ये सेकेंड, और इधर आओगे तो थर्ड फोर्थ, कई सारा उसने निष्कर्ष निकाला। तो इसी निष्कर्ष को आपको लिखना पड़ेगा कि फैराडे ने प्रयोग किया तो क्या-क्या उसने मतलब क्या-क्या उसको देखने को मिला, ठीक है। तो इस निष्कर्ष इस निष्कर्ष को याद करने के लिए काफ़ी लंबा निष्कर्ष आपको लिखना पड़ेगा। याद करने के लिए सबसे पहले इसका थोड़ा हम लोग एक्सपेरिमेंटल माध्यम से समझ लेते हैं कि फैराडे ने क्या प्रयोग किया था। सबसे पहले किस प्रकार किया था कि इस प्रयोग के अनुसार फैराडे ने क्या किया था कि तारों की एक कुंडली बनाया और उसके परिपथ में एक धारा मापी लगा दिया, ठीक है। तारों की एक कुंडली बनाकर उसके परिपथ में एक धारा मापी लगा दिया, क्यों, धारा मापने के लिए, ठीक। तथा एक छड़ चुंबक को इसके समीप लाकर निम्न प्रयोग किया। क्या क्या प्रयोग किया, चलो इसको हम लोग अब आ, मतलब एक्सपेरिमेंटल प्रयोग के माध्यम से देख लेते हैं। उसके बाद ये हम लोग पढ़ेंगे तो हम लोग को ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो चलो सबसे पहले हम लोग वो एक्सपेरिमेंट देख लेते हैं, खुद हम लोग लाइव वो एक्सपेरिमेंट करते हैं।
ओके गाइज, तो अभी आप स्क्रीन पे ये देख सकते हो, फैराडे के नियमानुसार हमने ये पूरा पूरा उनका ये three D three D module पूरा ले लिया है और इसके माध्यम से चलो हम लोग फैराडे का पूरा जो प्रयोग है उसको समझते हैं। देखो जैसे यहाँ पे फैराडे ने हमने देखा, अभी थोड़ा मैंने आपको बताया कि उसने क्या लिया, अपने प्रयोग में एक कुंडली लिया और एक छड़ चुंबक लिया। तो देखो ये एक आप लोग का छड़ चुंबक है जिसका नॉर्थ पोल और साउथ पोल आप लोग देख सकते हो, और ये आप लोग की ये कुंडली है। और कुंडली में देखो यहाँ बल्ब मतलब यहाँ बल्ब ऐड किया गया है, लेकिन चलो मैं यहाँ पे चूंकि हमने धारमापी समझा आ, मतलब पढ़ा था तो यहाँ वोल्ट मीटर भी हम लोग ऐड कर देते हैं, यहाँ धारमापी ऐड हो गया। अब देखो उसने प्रयोग क्या किया था, उसने प्रयोग इस कुछ इस प्रकार किया था, आप लोग देख सकते हो। यहाँ देखो मैं आपको इधर से प्रयोग कर कर दिखाता हूँ, क्योंकि हम लोग जो हम लोगों ने कॉपी में चित्र बनाया है उसी के माध्यम से मैं समझाऊंगा। देखो उसने क्या किया कि एक मतलब एक छड़ चुंबक लिया, ये छड़ चुंबक है, अभी ये देखो जिसका साउथ और नॉर्थ पोल है, यानी एक तरह से चुंबक है, आप समझ जाओ। और ये आप लोग देख सकते हो एक कुंडली है। उसने प्रयोग किया किया कि इस प्रकार मतलब पूरा का पूरा उसने सेटअप ले लिया। अब और उसने जब इस छड़ चुंबक को इस कॉइल के पास ले आया, मतलब तो देखो क्या हुआ, आप ऊपर देख रहे हो बल्ब भी बढ़ रहा है और धारा मापी में ऊपर देख रहे हो ये विक्षेप उत्पन्न हो रहा है यहाँ पे, मतलब वो हिल रहा है। इसका मतलब क्या, इसमें लाने के बाद इसमें धारा कहीं ना कहीं प्रवाहित हो रही है, तभी तो यहाँ पे रीड कर रहा है ये वोल्ट मीटर धारा को, या ये बल्ब बढ़ रहा है। तो उसने इस प्रकार कुछ प्रयोग किया और उसने इस पर कई सारे निष्कर्ष निकाले। क्या क्या निष्कर्ष निकाले, देखो हम लोग यहाँ पे इसको देखो इंटर कर रहे हैं, देखो और बाहर निकाले तो यहाँ दो चीजें आप लोग देख रहे हो, इंटर कर रहे हैं तो देखो ये तीर कैसे इस प्लस की ओर जा रही है, और फिर यहाँ बाहर निकाल रहे हैं तो देखो ये माइनस की तरफ जा रही है। अगर हम नॉर्थ पोल को इसके अंदर ले जाते हैं, ठीक है, और ये देखो बाहर निकालते हैं तो, और अगर हम मान लो साउथ पोल को आगे करते हैं तो देखो अगर मैं साउथ पोल को इधर कर देता हूं तो अब देखो ये देख रहे हो हम लोग अंतर कर रहे हैं तो तीर इधर आ रही है, मतलब अब उल्टा हो रहा है, और फिर हम लोग बाहर कर रहे हैं तो तीर इधर आ रही है। यानी नॉर्थ और साउथ पोल को हम लोग चेंज करते हैं तो ये जो मतलब ये मतलब स्थितियां हैं विक्षेप का वो भी मतलब विपरीत हो जाती हैं। तो उसने यही प्रयोग किया। और उसके अलावा और क्या क्या उसने बताया, और कई सारा मतलब बताया। ये तो दो चीज हो गया, एक उसने ये भी बताया, क्या बताया कि जैसे हम तब तक जैसे इस तब तक इसको मतलब इसके अंदर जैसे इसके मतलब यहाँ हम लोग इसको ऐसे हम लोग क्या करेंगे, मतलब इसको घुमाएंगे, छड़ चुंबक को गतिमान रखेंगे, तभी तक ये धारा प्रवाहित रहेगी। अगर हम लोग इसको रोक ले, छड़ चुंबक को रोक ले, ये जो छड़ है इसको हम लोग क्या करें, स्थिर कर दे, चाहे वो कॉइल के पास ही हो, तब भी हम लोग की धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो एक उसने ये भी बताया कि हम लोग को छड़ चुंबक को लगातार गतिमान रखना पड़ेगा, तभी इसमें धारा प्रवाहित होगी।
उसने ये भी बताया कि हम लोग छड़ चुंबक को ही नहीं, ये जो कॉइल है इसको भी अगर हम लोग गतिमान कर दे, ठीक है, तो हम लोग की क्या होगी कि धारा प्रवाहित होगी। चूंकि ये जो थ्री डी मॉडल है इसमें ये मतलब ये नहीं आगे बढ़ सकता, इसलिए मैं नहीं दिखा पा रहा हूँ, लेकिन अगर आप इसको भी आगे बढ़ाते हो और छड़ चुंबक के पास ले जाते हो इस कॉइल को, ठीक है, तो भी इसमें धारा प्रवाहित होगी। तो इसने वो भी एक निष्कर्ष निकाला, और एक निष्कर्ष तो ये साफ निकलता है कि भाई अगर हम छड़ चुंबक या कॉइल दोनों को हम लोग स्थित रखते हैं तो हम लोग की धारा प्रवाहित नहीं होगी, चाहे कहीं भी ऐसा हो। क्लियर है? और जितनी तेजी से हम लोग देखो इसको मतलब जितनी तेजी से हम लोग इसको मतलब इसको छड़ चुंबक को घुमाएंगे एक तरह से या गतिमान कराएंगे, उतनी ही देखो अधिक मात्रा में धारा उत्पन्न होगी। और ऐसा क्यों होता है, फाइनली ऐसा क्यों होता है, आपके भी मन में क्वेश्चन होगा। तो देखो ये मैं ये जो छड़ चुंबक है इसके चारों तरफ आप जानते हो कि फील्ड लाइन होंगी, ठीक है, चुंबकीय बल रेखाएं होंगी। जैसे मैं लगा देता हूँ, देखो ये चारों तरफ इसके चुंबकीय बल रेखाएं होती है, ठीक है। तो इसी के प्रवेश के कारण ये यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम लोग प्रवेश करा रहे हैं, ठीक है। तो देखो और यहाँ पे हम लोग आए तो देखो यहाँ पे चूंकि कम थोड़ा मतलब ये बल्ब बढ़ा, लेकिन यहाँ अंदर किए तो देखो पूरा मतलब बढ़ गया, मतलब ज़्यादा विद्युत धारा प्रवाहित हुई। इसका मतलब कि इस बीच में पूरी की पूरी ये क्या है, ये जो चुंबकीय बल रेखाएं हैं यहाँ पे सबसे इनकी मात्रा ज़्यादा है, ठीक है। तो इसी कारण ये बीच में जा रहा है तो बल्ब देख रहे हो कितना तेजी से बढ़ रहा है। तो यही कारण है विद्युत चुंबकीय बल रेखाओं का कारण कुछ ऐसा होता है। तो यहाँ पे हमने काफ़ी सारी चीज़ें आपको बता दिया। अब चलो हम लोग अपने कॉपी पे इस चीज़ को थोड़ा समझ लेते हैं। अब आपको जो इसका बड़ा बड़ा सा आंसर है वो याद करने में काफ़ी आसानी हो जाएगा, ठीक है। तो चलो उसको हम लोग समझते हैं अपने कॉपी पे। ओके, तो चलो अभी हमने जो मतलब एक्सपेरिमेंट देखा था उसके माध्यम से अब हम लोग ये सारी चीज़ें जो लिखा है उसको हम लोग समझ लेते हैं। सबसे पहले चलो इसको थोड़ा सा मैं और फिर से दोहरा देता हूँ। वैद्युत चुंबकीय प्रेरण का प्रायोगिक प्रदर्शन किस प्रकार आ, किसने किया था, तो देखो इस प्रयोग के अनुसार फैराडे ने तारों की एक कुंडली बनाकर उसके परिपथ में एक धारा मापी लगाया तथा एक छड़ चुंबक को इसके समीप लाकर निम्न प्रयोग किया, जो अभी हमने एक्सपेरिमेंट के माध्यम से किया। फर्स्ट उसने क्या प्रयोग किया, देखो यहाँ पे जब छड़ के, ठीक है, जब सॉरी जब चुंबक के यानी वही छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव यानी नॉर्थ वाले पोल को, उत्तरी ध्रुव यानी एन मैंने लिख दिया नॉर्थ वाले पोल को कुंडली के समीप लाया जाता है या कुंडली के समीप लाया तो धारा मापी में क्षणिक विक्षेप एक दिशा में होता है, यानी थोड़ा सा विक्षेप उसमें देखने को मिला। यहाँ आगे आ जाते हैं, इसको आपको लिखना पड़ेगा कि जब चुंबक या छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव एन को कुंडली के समीप लाया जाता है तो धारा मापी में क्षणिक विक्षेप एक दिशा में होता है या एक दिशा में देखने को मिलता है। यहाँ पे आ जाते हैं इस साइड में और इसको हम लोग देखते हैं आगे।
इससे स्पष्ट होता है, आगे लिखोगे, इससे स्पष्ट होता है कि चुंबक की गति से कुंडली में वैद्युत धारा प्रवाहित होती है। सिंपल है भाई, हमने मतलब यहाँ पे देखो, जब हमने नॉर्थ पोल को इधर कुंडली के अंदर लाया, कुंडली के पास लाया, तो हमने देखा कि धारामापी में विक्षेप उत्पन्न हो रहा है, और धारामापी में विक्षेप उत्पन्न हो रहा है तो इसका मतलब भाई धारामापी में विक्षेप तभी उत्पन्न होगा जब उससे विद्युत धारा प्रवाहित होगी। तो वही यहाँ पे मतलब यहाँ लिखा है हमने कि इससे स्पष्ट होता है कि चुंबक की गति से कुंडली में वैद्युत धारा प्रवाहित होती है। ठीक है, आगे हमने क्या लिखा है कि परंतु जब चुंबक के इसी ध्रुव एन को कुंडली से दूर ले जाया जाता है तो धारामापी में क्षणिक विक्षेप पहले से विपरीत दिशा में होता है। ओके, ये भी हमने देखा कि जब जैसी ये कुंडली थी, जब इसका ये नॉर्थ पोल इसको अंदर ले जा रहे थे तो हम लोग की मतलब यहाँ से हम लोग की जो मतलब धारामापी था उसका विक्षेप कुछ इस दिशा में हो रहा था, लेकिन वही जब हम बाहर ले जा रहे थे तो उसका विक्षेप कुछ यहाँ से इस दिशा में हो रहा था। तो यहाँ देखो हमने यहाँ पे ये दर्शा दिया है तीर के माध्यम से कि यहाँ इधर हो रहा है विक्षेप और इधर इस इधर हो रहा है बाहर, और यहाँ पे हमने दर्शा दिया है कि ये छड़ चुंबक है। यहाँ पे आप लिख भी छड़ सकते हो कि छड़ चुंबक, छड़ चुंबक, या केवल आप चुंबक लिख सकते हो, ठीक है, ऐसे लिख सकते हो। और ये नॉर्थ पोल इधर हमने दर्शा दिया कि इस साइड में नॉर्थ पोल है, इधर नहीं दर्शाया, या इधर आप साउथ एस भी लिख सकते हो कि ये साउथ पोल है। तो नॉर्थ पोल को हम इधर अंदर ले जा रहे हैं और यहाँ हम लोग नॉर्थ पोल को बाहर निकाल रहे हैं। ये तीर दर्शा रही कि यहाँ से ये बाहर निकल रहा है, तो बाहर निकालने पे आ, मतलब जो तीर है कुछ इस प्रकार विक्षेप हो गई और अंदर ये ले जाने पे कुछ इस प्रकार विक्षेप हो गई। हमने ये अभी प्रयोग में देखा, ठीक। और इसके अलावा हमने मतलब ये तो नॉर्थ पोल हो गया, हमने साउथ पोल का भी प्रयोग देखा। साउथ पोल में सेम इसका उल्टा हो रहा था। उल्टा क्या होता कि अगर हम साउथ पोल को अंदर ले जाएं तो जैसे हम लोग नॉर्थ पोल अंदर ले जा रहे हैं तो हम लोग का विक्षेप इस दिशा में हो रहा है, तो हम लोग जब साउथ पोल ले जा रहे हैं तो विक्षेप इस दिशा में हो रहा था। और जब हम साउथ पोल को बाहर निकाल रहे थे, ठीक है, तो चूंकि नॉर्थ पोल को अंदर ले जा रहे हैं तो इधर विक्षेप हो रहा था, तो साउथ पोल को हम लोग सॉरी मतलब आ, हम लोग नॉर्थ पोल को बाहर निकाल रहे हैं तो हम लोग का विक्षेप इस दिशा में हो रहा है, तो हम अगर साउथ पोल को बाहर निकाल तो विक्षेप इस दिशा में होगा, यानी इसके बिल्कुल उल्टा है। देखो जैसे यहाँ पे, यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ, यहाँ पे देखो हम लोग का साउथ पोल है, यहाँ तीर है कि इसको अंदर ले जा रहे हैं, तो अंदर ले जा रहे हैं तो हम लोग का विक्षेप अब साउथ पोल के कारण इस दिशा में हो रहा है, ठीक है। और अगर हम लोग इसको साउथ पोल को बाहर निकालें तो हम लोग का विक्षेप इस दिशा में हो रहा है, यानी इस नॉर्थ पोल का बिल्कुल यहाँ पे उल्टा। तो ये सेकेंड पॉइंट है, इसको भी आप सेकेंड पॉइंट बनाकर लिख सकते हो कि इसी प्रकार जब चुंबक के दक्षिणी ध्रुव यानी एस को कुंडली के समीप लाते हैं या उसके अंदर ले जाते हैं अथवा दूर ले जाते हैं तो धारामापी में क्षणिक विक्षेप पहले से विपरीत दिशा में होता है, ठीक है। इसको हम लोग अंदर ले गए एक बार तो इसका विक्षेप इस दिशा में हुआ और फिर बाहर लाए तो इसका विक्षेप इस प्रकार मतलब इधर हो गया, यानी पहले से विपरीत दिशा में, सिंपल। तो ऐसे आप बनाकर अपने मतलब हिसाब से अपने खुद तरीके से लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि जैसा मैंने ये लिखा है ऐसा ही आपको बिल्कुल लिखना है, ठीक है। तो I hope ये दो पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा एकदम प्रयोग के भी माध्यम से, और यहाँ से भी एकदम क्लियर हो गया होगा ये दो पॉइंट, ठीक है।
चलो आगे कुछ पॉइंट है उनको भी समझ लेते हैं। थर्ड पॉइंट ये आसान है, हाँ बाकी ये दो मतलब शुरू वाले ही दो कठिन थे। देखो धारा मापी में विक्षेप केवल उस समय तक रहता है जब तक, ठीक है, क्या, जब तक कि चुंबक यानी वही चुंबक कुंडली के सापेक्ष गतिशील है। ओके, मतलब जैसे ये कुंडली है, ये चुंबक तब तक ये गतिशील रहेगा तभी तक, मतलब चाहे ये इसके पास भी हो चुंबक, अगर गतिशील नहीं होगा तो धारा नहीं बहेगी। ठीक है, हमने देखा था प्रयोग में कि हम इसके एकदम पास ला दे रहे थे, एकदम बीच में ला दे रहे थे चुंबक को, लेकिन इसको हम लोग गति नहीं दे रहे थे चुंबक को, तो हम लोग की मतलब धारा मापी में विक्षेप नहीं देखने को मिल रहा था, इसका मतलब धारा नहीं प्रवाहित हो रही थी। तो सिंपल उसको एक पॉइंट आप बनाकर लिख दोगे कि धारा मापी में विक्षेप केवल उस समय तक होगा, विक्षेप होगा मतलब वही विद्युत धारा प्रवाहित होगी जब हम लोग क्या करेंगे कि चुंबक को कुंडली के सापेक्ष गतिशील रखेंगे या कुंडली को चुंबक के सापेक्ष गतिशील रखेंगे, दोनों में से किसी एक को गतिशील रखना पड़ेगा या आप दोनों को गतिशील रखो। ठीक है, तो ये उसने प्रयोग किया था। ठीक, तो ये थर्ड पॉइंट हो गया। फोर्थ पॉइंट में आप लोग क्या लिखोगे कि यदि चुंबक को स्थिर रखकर कुंडली को, वही हमने जो अभी प्रयोग में बताया कि मान लो केवल चुंबक ही नहीं, हम लोग जैसे हम लोग चुंबक को गतिशील कर रहे थे तो हम लोग की मतलब धारा प्रवाहित हो रही थी, लेकिन अगर हम चुंबक को स्थित रखकर इस कुंडली को भी गतिशील कर दे तो भी धारा प्रवाहित होगी। तो सिंपल वही चीज़ यहाँ पे एक पॉइंट बनाकर लिखा गया है कि यदि चुंबक को स्थिर रखकर कुंडली को चुंबक के पास या दूर ले जाया जाए तब भी धारा मापी में उसी प्रकार का क्षणिक विक्षेप उत्पन्न होता है। इससे इससे स्पष्ट है कि कुंडली में धारा कुंडली व चुंबक की सापेक्ष गति के कारण उत्पन्न होती है, यानी दोनों की गति के कारण एक तरह से बोल सकते हैं उत्पन्न होती है। चाहे हम चुंबक को गतिशील करें या हम लोग कुंडली को गतिशील करें, गतिशील रहना चाहिए। अगर स्थित हो गया मतलब दोनों चीज़ें स्थित हो गई तो धारा प्रवाहित नहीं होगी, सिंपल है। तो ये एक पॉइंट आप बनाकर लिख दोगे। उसके बाद एक और पॉइंट आप लोग बनाकर क्या लिखोगे कि जैसा ही चुंबक रुक जाती है विक्षेप भी लुप्त हो जाता है, यानी एक तरह से कुंडली को स्थित मानकर ये सारे प्रयोग किए गए हैं। वो तो भाई निष्कर्ष के तौर पे ये निकाल दिया गया है, मतलब बताया गया है कि मतलब कुंडली को भी गतिशील मतलब करेंगे तो भी धारा प्रवाहित होगी। तो ही यहाँ के उसके रेफरेंस में ये आंसर लिखा गया है कि जैसे ही चुंबक रुक जाती है विक्षेप भी क्या होता है कि विक्षेप भी लुप्त हो जाता है, यानी रुक जाता है एक तरह से। तो अभी हमने प्रयोग के माध्यम से भी देखा था कि जब हम चुंबक को एकदम मतलब ये कुंडली है, कुंडली के एकदम बीच में यहाँ लाकर चुंबक को रोक दे रहे थे तो हम लोग की धारा प्रवाहित नहीं हो रही थी, और वही अगर हम चुंबक को ऐसे हिलाते रहे तो धारा लगातार प्रवाहित हो रही थी, यानी बल बढ़ रहा था हम लोग का। ठीक है, तो वही यहाँ पे लिखा गया कि जैसे ही आ, जैसे ही चुंबक आ, रुक जाती है विक्षेप भी रुक आ, लुप्त हो जाता है, यानी वही जो धारा मापी में विक्षेप ऐसे हो रहा था, तीर इधर उधर घूम रही थी, इसका मतलब धारा प्रवाहित हो रही थी, वो रुक जाती है, सिंपल। तो उसको एक पॉइंट बनाकर लिख दिया गया है। और एक छवा और लास्ट पॉइंट आप बनाकर लिख दोगे कि यदि कुंडली में यदि कुंडली में फेरों की संख्या बढ़ा दी जाए, तो धारा मापी में विक्षेप बढ़ जाता है। यानी जो कुंडली थी हमने देखा था उसमें जो आ, मतलब आ, उसमें जो फेरे थे आप लोगों ने देखा गोल गोल जो फेरे थे, अगर उनकी संख्या हम लोग बढ़ा दें तो उसमें और भी ज़्यादा मात्रा में विद्युत धारा प्रवाहित होगी, ठीक है। तो ही यहाँ पे एक लिखा गया है, ठीक है, वो पॉइंट बनाकर, यदि कुंडली में फेरों की संख्या बढ़ा दी जाए तो धारा मापी में विक्षेप बढ़ जाता है। विक्षेप बढ़ने का मतलब कि धारा का मान बढ़ जाता है, सिंपल है। तो ये छः पॉइंट है, आपको इस तरह बनाना पड़ेगा और ये आपको फिगर भी बनाना पड़ेगा अगर ये क्वेश्चन आता है तो इसका आप लोग प्रयोग, मतलब ये प्रायोगिक प्रदर्शन आपको करना है, ठीक है। आ, बाकी इसके अंत में एक और क्वेश्चन पूछा था पेपर में, आपको दिखाता हूँ कि प्रेरित धारा की दिशा आ, कैसे ज्ञात करेंगे। यहाँ पे देखो, प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को निर्धारित करने वाला नियम लिखिए, मतलब उसको बताने वाला नियम हमें बताना है, ठीक है। तो देखो प्रेरित धारा की दिशा हम लोग कैसे ज्ञात करते हैं, तो वो फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम द्वारा हम लोग क्या करते हैं कि प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात करते हैं, तो उसको हम लोग लिख देंगे कैसे, ऐसे एक और हेडिंग बना देंगे एक लाइन छोड़ के कि प्रेरित धारा की दिशा, और लिखेंगे <clears throat> एक मिनट कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम के द्वारा या के अनुसार प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात की जाती है, ठीक है। क्या फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम के द्वारा या के अनुसार प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात की जाती है, ऐसे आप लोग लिख दोगे। उसके बाद लिखोगे क्या कि इस नियम अनुसार, इस नियम अनुसार क्या है यह नियम, यदि दाएं हाथ के अंगूठा उसके पास की अंग, आ, पास की तर्जनी अंगुली, देखो बाएं दाएं दाएं हाथ मीन्स ये सीधा हाथ, ठीक है, तो इसके पास का ये अंगूठा, ये अंगूठा और इसके पास की अंगुली ये इसको तर्जनी बोलते हैं, और ये बीच वाली होती है ये मध्यमा। इन तीनों को कुछ इस प्रकार रखे, ऐसे मतलब कुछ इस प्रकार रखे कि ये सभी की सभी एक दूसरे एक तीसरे के लंबवत हो जाए। देखो ये, ये अंगुली है तो इस पर ये अंगूठा लंब है, मतलब सीधा है, ये अंगुली है तो इस पर ये लंब है, या ये अंगुली देखो तो इस पर ये लंब है, या ये अंगूठा देखे तो इस पर ये लंब है, मतलब देखो सभी की सभी एक पे मतलब लंबवत है। कुछ इस प्रकार हम लोग इसको हम लोग क्या करें, संयोजित कर ले। तो वहीं पे लिखा गया ये चीज़ है कि यदि दाएं हाथ का अंगूठा उसके पास की तर्जनी अंगुली यानी इसको कह रहा है तथा मध्यमा, मध्यमा यानी बीच वाले को परस्पर एक दूसरे के आगे देखिए, देखिए इधर क्या लिखा है, परस्पर एक दूसरे के देखो यहाँ लंबवत फैलाकर इस प्रकार रखे कि तर्जनी, तर्जनी जो अंगुली है चुंबकीय क्षेत्र दिशा में तथा अंगूठा चालक की गति की दिशा में हो तो मध्यमा अंगुली जो होगी चालक की धारा की दिशा में को प्रदर्शित करेगी। सिंपल जैसे ये है, इस प्रकार हमने इसको कर लिया। इस प्रकार जो सभी एक दूसरे का लंबवत एक दूसरे एक तीसरे का लंबवत हो जाए, तीन है, तो इसमें अगर तर्जनी अंगुली को हम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में यानी इसको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रख दें, ठीक है, और हम लोग अंगूठा को, ये अंगूठा जो है चालक की गति की दिशा में रख दें, तो ये ऑटोमेटिकली क्या मतलब बताएगा, मध्यमा अंगुली चालक की धारा की दिशा को प्रदर्शित करेगा। तो सिंपल इसमें आपको यही लिख देना है, यहाँ पे ये जो नियम है इसको लिख देना है और आपका इसका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार ये जो क्वेश्चन था इसका आंसर लिखना था, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन था, ठीक है, और छः मार्क में आप लोग के एग्जाम में आता भी है। तो इसको आप लोग क्लियर कर लीजिएगा एकदम अच्छे से, और ये निश्चित है आप लोग के देखिएगा पेपर में आएगा ही आएगा, ठीक है। तो चलो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने सारे दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी कर देना। तो चलो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.